नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the South Movies Fan पर। आज है अपने Allu Arjun यानी बनी और मलयाली भाइयों के मल्लू अर्जुन का बर्थडे। इस मौके पर एक नजर डाल लेते हैं Allu Arjun की फिल्मों के लेखे जोखे पर। आज से 20 साल पहले 2003 में Allu Arjun ने गंगोत्री नाम की फिल्म से करियर की शुरुआत की। पापा अल्लू अरविंद फिल्म के प्रोड्यूसर थे। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। दूसरी फिल्म Allu Arjun ने 2004 में की। फिल्म का नाम था आर्या। ये पुष्पा वाले डायरेक्टर सुकुमार की पहली फिल्म थी। आर्या का बजट 4 करोड़ का था, जबकि कमाई 30 करोड़ रुपए की। इस फिल्म को मलयाली में डब करके केरल में भी रिलीज किया गया था। वहां भी फिल्म ने छप्पर फाड़ कमाई की। इतना ही नहीं, आर्या को उड़िया भाषा सहित बांग्लादेश और श्रीलंका में भी रीमेक किया गया। Allu Arjun की तीसरी फिल्म बनी 2005 में आई। इस फिल्म से Allu Arjun ने सफलता की हैट्रिक मारी। साल 2006 में आई चौथी फिल्म हैप्पी। इसके प्रोड्यूसर भी अर्जुन के पापा अल्लू अरविंद थे। ये Allu Arjun के करियर की पहली फ्लॉप फिल्म साबित हुई। 2007 में Allu Arjun की पांचवी फिल्म आती है, नाम था देसा मुद्रू। इस फिल्म के डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ थे। एक बार फिर Allu Arjun की फिल्म हिट साबित हुई। फिल्म का मलयालम वर्जन भी दर्शकों को खूब पसंद आया। Allu Arjun की छठी फिल्म थी परुगु। 2008 में आई ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त हिट रही। इस फिल्म के हिंदी रीमेक हीरोपंती से टाइगर श्रॉफ ने बॉलीवुड में डेब्यू किया था। उड़िया, बंगाली और नेपाली भाषा में भी फिल्म का रीमेक बना। इस फिल्म के लिए पहली बार अर्जुन को बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। 2009 में आई Allu Arjun के करियर की सातवीं फिल्म आर्या 2। एक बार फिर Allu Arjun और डायरेक्टर सुकुमार साथ आए। एक बार फिर आर्या वाली सफलता दोहराई गई। 2010 में आई फिल्म नंबर 8 वारुदू। इस फिल्म में Allu Arjun हीरो तो आर्या विलेन बने, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर धराशायी हो गई। 2010 में नौवीं फिल्म आई वेदम। इस मल्टी स्टारर फिल्म में अल्लू के अलावा अनुष्का शेट्टी और मनोज बाजपेयी जैसे सितारे थे। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तो एवरेज कमाई की, लेकिन अल्लू को उनकी जबरदस्त एक्टिंग के लिए best actor Filmfare award मिला। 2011 में Allu Arjun के करियर की 10वीं फिल्म आई बद्रीनाथ। इस फिल्म के लिए भी टिकट खिड़की पर दर्शकों की खूब भीड़ लगी। एक सौ सतासी थिएटर्स में फिल्म 50 दिनों तक लगातार लगी रही। इस तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अगर पसंद आई है तो शेयर करें।